निर्यापक मुनिश्री समता सागर जी महाराज इस वर्ष पिंडरई में चातुर्मास कर रहे हैं। चातुर्मास स्थल पर विराजमान मुनिवर ने भक्तों को संबोधित करते हुए DaslakshanParv के बारे में विस्तार से बताया। पर्व के दूसरे दिन यानी उत्तम मार्दव धर्म के महत्व और स्वरूप को व्याख्यायित किया और कहा कि ये धर्म मृदुता का है।
दूसरे दिन का पाठ मार्दव धर्म का है, मृदुता का है, विनम्रता का है।
पर्वराज पर्युषण का दूसरा दिन मृदुता का धारण कर जीवन जीने की प्रेरणा देता है। पर्व के दूसरे दिन का नाम है उत्तम मार्दव धर्म। इस दूसरे धर्म का विवरण देते हुए निर्यापक मुनिश्री समता सागर जी महाराज ने भक्तों को विस्तार से बताते हुए संबोधित किया। संबोधन के प्राथमिक चरण में मुनिवर ने कहा कि DaslakshanParv एक पाठशाला के समान है। इसमें व्याप्त धर्मों को प्रयोगशाला की तरह जीवन में उतारना चाहिए।
दस धर्मों की इस पाठशाला में आज आप सबको दूसरा पाठ पढ़ना है। मैं बार-बार कहा करता हूँ कि दस दिन किए दस धर्म पाठशाला के समान हैं और इसमें किया गया अध्ययन, इसमें समझा गया सब्जेक्ट विषय फिर अपनी जीवन की प्रयोगशाला में आना चाहिए। पाठशाला के दिन सीमित होते हैं, प्रयोगशाला के प्रयोगों का कोई अंत नहीं होता।
आगे मुनिवर ने महापर्व के दूसरे दिन यानी उत्तम मार्दव धर्म की व्याख्या की। मुनिवर ने कहा, ये धर्म मृदुता का है। कुएँ में कितना पानी क्यों ना हो, भरने के लिए बाल्टी को झुकना ही पड़ता है।
दूसरे दिन का पाठ मार्दव धर्म का है, मृदुता का है, विनम्रता का है। मैं ऐसा समझता हूँ कि कुएँ में कितना भी पानी क्यों न भरा हो, आपकी बाल्टी भी अंदर तक चली गई, लेकिन अगर बाल्टी झुकती नहीं है तो बाल्टी में पानी आने वाला नहीं। पानी को प्राप्त करने के लिए बाल्टी को झुकना पड़ता है और फिर भरी भरी बाल्टी ऊपर आती है। विभाव भाव, विकार भाव, कसाय भावों को छोड़ना पड़ता है।
क्रोध पर नियंत्रण किया, क्षमा का धर्म आया। अब आपको मान कसाय पर नियंत्रण करना है तो मृदुता का, विनम्रता का धर्म, मार्दव धर्म आएगा।
आगे मुनिवर ने एक दार्शनिक की कहानी के माध्यम से मृदुता के गुण को स्पष्ट किया और कहा कि जिस प्रकार जीभ नर्म रहती है इसीलिए लंबी चलती है और दांत कठोर रहते हैं इसीलिए बाद में आने के बाद भी जल्दी चले जाते हैं। जिसने नम्रता को पकड़ लिया वो अपने जीवन को सुरक्षित रखेगा।
उसने कहा, सुनो, मुख में जीभ पहले आती है और बाद तक बनी रहती है, दांत बाद में आते हैं और पहले खिसक जाते हैं, चले जाते हैं। इसका कारण क्या है? सभी चुप रहे। उसने कहा, देखो, इसका कारण ये है कि दांत कड़क कठोर रहते हैं, उनका स्वभाव अक्खड़ रहता है, जिह्वा लचीली रहती है, नरमाई को लेकर के रहती है। इसलिए परिणाम क्या निकला कि जो कठोर और अक्खड़ रहे वो बाद में आने के बाद भी पहले चले गए, और जो नरम और लचीली रही ऐसी जिह्वा पहले से आकर के भी अंत तक बाद तक बनी रही। उसने कहा, सुनो, मेरे दीर्घ जीवन का राज विचारों में लचीलापन, वाणी में लचीलापन और व्यवहार में भी लचीलापन रहा है। जिसने नरमाई विनम्रता के गुण को पकड़ लिया वह अपने जीवन को सुरक्षित रखेगा।
आगे मुनिवर ने एक विचारक का उदाहरण देते हुए कहा कि जेब में पैसे ना हो तो जीभ में मिठास लेकर चलना।
एक विचारक ने कहा, अगर तुम्हारे जेब में पैसे ना हो तो जिह्वा में मिठास लेकर के चलना।
पैसे नहीं है तो काम कैसे बनेगा? हाँ, चिंता होना चाहिए, पैसे नहीं तो काम कैसे बनेगा। अरे बंधुओं, पैसे होने के बाद भी काम बिगड़ जाता है अगर अक्खड़पना रहा तो। और पैसे नहीं होने पर भी अगर जिह्वा में मिठास है, मधुरता है, विनम्रता है, तो हमारे बिगड़े हुए काम भी बन जाते हैं। ये छोटा सा प्रसंग बहुत बड़ी प्रेरणा दे रहा है और मार्दव धर्म का संदेश दे रहा है।
मृदुता विनम्रता का नाम ही मार्दव धर्म है। माटी नर्म हो तो उससे भगवान की प्रतिमा भी बन सकती है, सूखी माटी से कुछ नहीं बनता।
मृदुता विनम्रता का नाम मार्दव धर्म है। माटी नम हो जाती है, गीली हो जाती है, तो उससे हम कुछ भी बना सकते हैं, भगवान की प्रतिमा भी बना सकते हैं। लेकिन विनम्रता और नरमाई होनी चाहिए। सूखी माटी से कुछ बनता नहीं है। माटी अपने को गलाकर भगवान बन गई। क्या? माटी अपने को गलाकर भगवान बन गई, दुनिया उसके चरणों में झुक गई। माटी अपने को गलाकर भगवान बन गई, दुनिया उसके चरणों में झुक गई। बनाने वाले की आंख अभी भी खोज रही है। क्या बनाने वाले की आंख अभी भी खोज रही है कि उसमें क्या कमी रह गई, उसमें क्या कमी रह गई। बनाने वाला बना ही रहा है और बनने वाली माटी अपने को गला करके भगवान बन गई। मतलब जिसने अपने अहम को गलाया उसने अपने शुद्ध स्वभाव को प्राप्त कर लिया।
और इस तरह से मुनिवर ने विस्तार से मार्दव धर्म के साथ ही मृदुता को जीवन में उतारने की प्रेरणा दी और पर्वराज पर्युषण के दूसरे धर्म की व्याख्या की। Jain Focus के लिए पिंडराई मध्य प्रदेश से ब्यूरो रिपोर्ट।